Dilip Kumar and Dev Anand दोनों अपनी जिंदगी में एक ही बार एक फिल्म में एक साथ दिखे और उसके बाद ऐसा कभी नहीं हुआ। फिल्म थी insaniyat, एक ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म जिसके पोस्टर्स बहुत ही रंगीन थे। ये फिल्म 1955 में रिलीज हुई थी, एक ऐसा वक्त जब Dilip Kumar और Dev Anand दोनों ही बहुत बड़े स्टार्स थे। लेकिन कमाल की बात यह है कि फिल्म insaniyat में सबसे ज्यादा तालियां किसी तीसरे ने ही बटोरी। वो तीसरा स्टार कौन था ये मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। फिल्म insaniyat के बारे में भी थोड़ी सी कुछ बातें बताऊंगा। मेरा नाम है Rahoul and this is 70mm with Rahoul. इससे पहले कि मैं आपको ये बताऊं कि फिल्म insaniyat में वो तीसरा सुपरस्टार कौन था जो सारी तालियां बटोर कर ले गया, मैं आपको इस फिल्म का एक सिनॉप्सिस दे देता हूं। इस फिल्म की कहानी कुछ इस तरह से है। जंगूरा नाम का एक राजा दिखाया है, ये कैरेक्टर प्ले किया था जयंत ने, अमजद खान के फादर। जंगूरा के सिपा सालार हैं भानु प्रताप, ये कैरेक्टर प्ले किया था dev anand ने। जंगूरा भानु प्रताप के जरिए गांव वालों पर बहुत सारे जुल्म कराते हैं। एक दिन जब भानु प्रताप गांव वालों के साथ जुल्म कर रहे थे तो चौधरी की बेटी दुर्गा, जो बीना राय हैं, उन्होंने भानु प्रताप को एक जोर का तमाचा मारा। उस एक तमाचे की गूंज ने भानु प्रताप को एक बुरे आदमी से insaniyat का पाठ पढ़ा दिया और वो अच्छे इंसान बन गए। अच्छा इंसान बनने के बाद भानु प्रताप उर्फ dev anand ये डिसाइड करते हैं कि राजा जंगूरा के साथ नहीं, अब मैं गांव वालों के साथ रहूंगा और राजा जंगूरा के खिलाफ काम करूंगा। तो वो गांव चले जाते हैं जहां उनकी मुलाकात होती है मंगल उर्फ Dilip Kumar से। एक एंगल और जुड़ता है फिल्म में, दुर्गा जिससे भानु प्रताप उर्फ dev anand ने थप्पड़ खाया था, उससे उनको प्यार हो जाता है, दुर्गा को भी हो जाता है। प्रॉब्लम प्यार में नहीं है, प्रॉब्लम यह है कि दुर्गा के पिता चौधरी साहब ने दुर्गा का हाथ मंगल उर्फ Dilip Kumar को देने का फैसला बचपन में ही कर लिया था। तो अब यह बन जाता है एक love triangle between Dilip Kumar, Dev Anand and Beena Rai. फिर क्या होता है उसके लिए आपको insaniyat देखनी चाहिए। फिल्म insaniyat को बनाने वाले Shri S S Vasan Gemini Studios के मालिक थे। आपने Gemini Studios की कोई ना कोई फिल्म बचपन में दूरदर्शन पर जरूर देखी होगी। insaniyat को बनाने से पहले वासन साहब ने 1948 में एक बहुत ही बड़ी फिल्म बनाई थी जिसका नाम था चंद्रलेखा। इस फिल्म के लिए मद्रास में Gemini Studios के कंपाउंड में उन्होंने दो बड़े-बड़े सर्कसेस बिठा दिए थे। 1950s में वासन साहब को यह सूझी कि उस जमाने में जो सबसे बड़े दो सितारे थे हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के, dev anand and Dilip Kumar, उनको एक साथ लाया जाए और इस तरह शुरुआत हुई फिल्म insaniyat की कास्टिंग की। वो दोनों एक साथ आए और साथ में आई बीना राय जो फीमेल लीड बनी। लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि वासन साहब एक सर्कल से घिरे रहते थे। कुछ लोग थे उनके आसपास जो हमेशा उनको सलाह देते रहते थे कि फिल्म में ये डालिए या फिल्म में वो एलिमेंट डालिए। और फिल्म के बीच में जब insaniyat शूट हो रही थी, जब आधी शूट हो चुकी थी, तो फिल्म के बीच में किसी ने वासन साहब को यह कहा कि बहुत अच्छा होगा अगर इस फिल्म में हम एक कॉमिकल एंगल डालेंगे, एक बंदर होता तो बहुत मजा आता। वासन साहब के बैंक बैलेंस के दम पर Dilip Kumar और Dev Anand बंबई से मद्रास तो पहुंच गए, शूटिंग भी हो गई आधी फिल्म की, लेकिन उसके बाद वो मना नहीं कर पाए जब वासन साहब ने यह डिसाइड किया कि फिल्म में एक पैरेलल ट्रैक डालेंगे जो थोड़ा कॉमिकल होगा, मजाकिया होगा, जिसमें वो एक बंदर को लेके आएंगे। इस केस में बंदर नहीं, एक चिंपैंजी आया जिसका नाम था जिपी, जिसे हॉलीवुड से लाया गया। जिपी नाम का ये चिंपैंजी हॉलीवुड में बहुत ही ज्यादा फेमस था, अमेरिकन टीवी शोज का हिस्सा था। और कमाल की बात तो यह है कि इस चिंपैंजी को रोलर स्केटिंग आती थी, पियानो बजाना आता था और टाइपराइटिंग भी करता था वो। मैंने अपने खजाने में से जिपी की अर्निंग्स निकाली हैं। उस जमाने में जिपी एक महीने में करीब करीब पचपन हजार डॉलर्स कमाता था और आप समझ सकते हैं कि 1950s में पचपन हजार डॉलर कितना बड़ा अमाउंट होगा। उतनी कीमत एस एस वासन साहब ने जिपी के ओनर्स को दी और जिपी को इंडिया बुलाया। हमारे जिपी साहब जब मद्रास के मीनमबक्कम एयरपोर्ट पर उतरे तो उनका स्वागत फूल मालाओं के साथ किया गया। मोहना नाम की एक्ट्रेस ने उसको फूलों की माला पहनाई और बदले में जिपी मोहना की गोदी में चढ़ गया और उसको एक किस भी किया। एस एस वासन साहब अपने इस अमेरिकन इंपोर्ट से इतने ज्यादा खुश थे कि उन्होंने जिपी का कैरेक्टर फिल्म में बढ़ाने की सोची और Dilip Kumar और Dev Anand का जो फुटेज या कैरेक्टर था insaniyat फिल्म में, उसे थोड़ा कम कर दिया गया। ये बात आज सोचें भी तो शायद हमें हजम नहीं होगी, लेकिन उस जमाने में फिल्म insaniyat में ऐसा किया गया था। शायद आप मुझे बिलीव ना करें, लेकिन जिपी के ऊपर दो गाने पिक्चराइज किए गए और ये सब पहले डिसाइडेड नहीं था, ये सब बाद में डिसाइड हुआ। इनफैक्ट एक गाना जिपी का कॉमेडियन आघा के साथ भी इंक्लूड किया गया। जिपी को मद्रास में फाइव स्टार ट्रीटमेंट में रखा गया और वो insaniyat की शूटिंग के दौरान इतना ज़्यादा फेमस हो गया कि मद्रास शहर के जो प्रोमिनेंट लोग थे वो शूटिंग पर आके जिपी के साथ फोटोज खिंचवाने लग गए। अगर आपने फिल्म insaniyat उस ज़माने में सिनेमा हॉल में देखी थी तो आप मुझसे शायद इत्तेफाक रखेंगे, वरना मैं आपको ये बता दूं कि जब फिल्म insaniyat अल्टीमेटली रिलीज हुई तो उन सीन्स में जहां जिपी था सबसे ज्यादा तालियां पड़ी और हमारे दो mega stars Dilip Kumar and Dev Anand completely overshadowed हो गए जिपी से। इन अ नटशेल अगर मैं छोटे में कहूं तो ये कहना गलत नहीं होगा कि आधी फिल्म शूट होने के बाद जब जिपी का ट्रैक डाला गया तो हमारे दोनों सुपरस्टार्स Dilip Kumar और Dev Anand तिलमिला उठे और बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड रहे जब तक ये शूटिंग पूरी नहीं हुई। जब insaniyat की शूटिंग पूरी हो गई तो दोनों ने ही रैप अप करके Madras से बॉम्बे की तरफ रुख किया और उसके बाद कभी भी ये फिल्म ना देखने का फैसला किया। मैं जब dev anand साहब से मिला था उनके गुजरने के कुछ दिन पहले, मैंने इस फिल्म के बारे में उनसे बात भी की थी। उन्होंने मुझसे बहुत ही साफ तौर पे कहा था कि यार उस फिल्म के बारे में मत पूछो, मैं बिल्कुल परेशान हो गया था उस फिल्म की शूटिंग के दौरान। dev anand साहब के साथ मेरी बातचीत का कुछ हिस्सा मैंने रिकॉर्ड भी किया था, जिसे आप यहाँ सुन सकते हैं। अगर आपको dev anand साहब की फिल्में और dev anand साहब पसंद थे then this is a must watch for you. मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में। टाटा।